यस्यस्मरण मात्रेन जन्म संसार बंधिनात विमुच यते नमस्तस्मृ विश्नवे प्रफविश्नवे कार्तिक मासंहात्म और कथा सुनने वाले सभी भक्तों का आज की कथा में हार्दिक स्वागत है भगवान श्रीक्रिष्ण और श्रीमती राधा रानी आपकी समस्त मनुकामनाओं को पूर्ण करे हमारी आस्था की परीक्षा तब होती है जब हम जो चाहें वो हमें ना मिले और फिर भी हमारे दिल से प्रभु के लिए शुक्रिया ही निकले हरे क्रिष्णा आसकी कथा में आप सभी भक्तों का हारदिक स्वागत है भगवान श्रीक्रिष्ण और श्रीमती राधा रानी की क्रिपा सदयव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे हमें भगवान पर विश्वास है ये बात तो सभी कहते हैं लेकिन कितना विश्वास है, क्या इतना विश्वास है, कि परिस्थिती चाहे कोई भी हो, संकट चाहे कितना भी बड़ा क्यों न हो, हर परिस्थिती में भगवान स्रिक्रिष्ण से पहले और बाद में कोई भी नाम याद न रहे, अगर मनुश्य सिर्फ भगवान गीता में कहा है कि अगर मनुष्य सब कुछ त्याग कर मेरी शरण में आ जाए तो उसके सारे संकट सारे दुख में हर लेता हूं और ऐसा ही विश्वास था एक चिडिया का जो कि गौरया थी गौरया चिडिया का नाम आप सबने सुना होगा एक बहुत ही छोटी सी चिडिया ह होती है आप सबने जरूर उसे देखा होगा और यह पौराणिक कथा है महाभारत काल की महाभारत काल में जब कुरुक्षेत्र के मैदान को युद्ध के लिए तयार किया रहा था कुरुक्षेत्र के युद्ध-चेत्र को विशाल सेनाओं के आवागमन की सुविधा के था पेड़ों को उखाडने के लिए और जमीन को साफ करने के लिए हाथी पूरे वेग से अपने इस काम में लगा हुआ था परन्तु ऐसे ही एक पेड़ पर एक गवरया अपने चार बच्चों के साथ रहती थी जब उस पेड़ को उखाड़ा जा रहा था तो उसका घोसला ज प्रिशान हुई कमजोर थी भैभीत थी अब गवरया मदद के लिए इधर उधर देखती रही तब ही उसने क्रिष्ण को अर्जुन के साथ वहां आते हुए देखा वे युद्ध के मैदान की जाच करने और युद्ध की शुरुवात से पहले जीतने की रणनीती तयार करन के लिए वहां गये थे अब तो भगवान को देखकर गवरया को थोड़ी रहत मिली उसने भगवान के रथ तक पहुँचने के लिए अपने छोटे-छोटे पंक फड़फड़ाए और किसी प्रकार के पास जा पहुँची और पास पहुँचकर भगवान से बोली हे क्रिष् श्रिक्रिती के कानून में हस्तचेप नहीं कर सकता गवरया ने कहा हे भगवन मैं जानती हूँ कि आप ही मेरे उद्धार करता है मैं अपने बच्चों के भाग्य को आपके हाथों में सौबती हूँ अब ये आपके उपर है कि आप उन्हें मारते हैं या उन्हें बचाते है काल चक्र पर किसी का बस नहीं है श्रिक्रिष्ट ने एक साधारन व्यक्ति की तरह उससे बात की जिसका आशय था कि वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था जिसके बारे में वो कुछ भी कर सकते थे गौरईया ने विश्वास और स्रद्धा के साथ कहा ये प्रभू आप कैसे और क्या करते हैं वो मैं नहीं जान सकती आप स्वैम काल के नियनता हैं ये बात मुझे पता है मैं सारी स्थिती एवं परिश्थिती एवं स्वैम को परिवार सहित आपको समरपण करती हूँ गौरईया की बात सुनकर भगवान श्रिक्रिष्ण बोले कि अपने घोशले में तीन सपताह के लिए भोजन का संग रह करो इधर गौरईया और श्रिक्रिष्ण के समवाद से अनभीग्य अर्जुन गौरईया को दूर भगाने की कोशिश करते हैं गौरईया ने अपने पंको को कुछ मिन्टों के लिए फुलाया और फिर अपनी घोशले में वापस चली गई दो दिन बाद शंक के उद्धोश से युद्ध शुरू होने की घोशणा की गई क्रिष्ण ने अर्जुन से कहा कि अपने धनुष और बान मुझे दो अर्जुन चौका क्योंकि क्रिष्ण ने युद्ध में कोई भी हत्यार नहीं उठाने की शपत ली थी इसके अत्रीक्त अर्जुन का ये भी मानना था कि वही सबसे अच्छा धनुर्धर है अर्जुन ने द्रिड विश्वास के साथ कहा मुझे आज्या देभगवन मेरे तीरों के लिए कुछ भी अभेद्य नहीं है चुप चाप अर्जुन से धनुष लेकर क्रिष्ण ने एक हाथी को निशाना बनाया लेकिन हाथी को मार के नीचे गिराने की बजाए तीर हाथी के गले की घंटी में जा टकराया और एक चिंगारी सी उड़ गई अब तो अर्जुन ये देखकर अपनी हसी नहीं रोग पाए कि क्रिष्ण एक आसान सा निशाना चूग गए फिर अर्जुन ने स्वैम को प्रस्तूत करते हुए कहा कि क्या मैं प्रयास करूं लेकिन अर्जुन की प्रतिक्रिया को नजर अंदाज करते हुए भगवान स्टिक्रिष्ण ने उन्हें धनुस वापस दे दिया और कहा कि कोई और कारिवाई आवशक नहीं है लेकिन केशव आपने हाथी को क्यों तीर मारा अर्जुन ने पूछा भगवान स्टिक्रिष्ण ने कहा क्योंकि इस हाथी ने उस गवरईया के आश्रय उसके घोशले को जो की एक पेड़ पर था उसको गिरा दिया था अर्जुन ने पूछा कौन सी गवरईया भगवन इसके अत्रीक्त हाथी तो अभी स्वस्त और जीवित है केवल घंटी ही तूटकर गिरी है अर्जुन के सवालों को खारिज करते हुए भगवान स्टिक्रिष्ण ने उसे संख फूकने का निर्देश दिया युद्ध शुरू हुआ अगले अठारह दिनों में कई जाने चली गई आंत में पांडवों की जीत हुई और फिर से एक बार क्रिष्ण अर्जुन को अपने साथ लेकर सुदूर छेत्र में भ्रमण के लिए गए कई शव अभी भी वहाँ हैं जो उनके अंतिम संसकार का इंतजार कर रहे हैं जंग का मैदान गंभीर अंगो और सिर बेजान सीडियों और हाथियों से अटा पड़ा था भगवान स्टिक्रिष्ण एक निस्ची तस्थान पर रुके और एक घंटी जो की हाथी पर बांधी जाती थी उसे देख कर विचार करने लगे फिर भगवान स्टिक्रिष्ण ने अर्जुन से कहा अर्जुन क्या आप मेरे लिए या घंटी उठाएंगे और इसे एक तरफ रख देंगे निर्देश बिल्कुल सरल था परन्तु अर्जुन के समझ में नहीं आया आखिरकार विशाल मैदान में जहां बहुत सी अन्य चीजों को साफ करने की जरूरत थी कृष्ण उस धातु के एक टुकडे को रास्ते से हटाने के लिए क्यूं कहेंगे उसने प्रश्ण वाचक दिर्ष्टी से उनकी ओर देखा हाँ यह घंटी कृष्णे ने दोहराया यह वही घंटी है जो हाथी की गरदन पर पड़ी थी जिस पर मैंने तीर मारा था फिर अरजुन बिना किसी और सवाल के वह भारी घंटी उठाने के लिए नीचे जुका और जैसे ही उन्होंने उसे उठाया उसकी हमेशा के लिए जैसे दुनिया बदल गई एक, दो, तीन, चार और पाँच चार युवा पक्षी और उसके बाद एक गौरईया उस घंटी के नीचे से निकले बाहर निकलके मा और छोटे पक्षी कृष्ण के एर्दिगिर्द मंडराने लगे और बड़े ही आनंद से उनकी परिक्रमा करने लगे 18 दिन पहले काटी गई एक घंटी ने पूरे परिवार की रक्षा की थी अब तो अर्जुन हैरान परेशान हो गए अर्जुन ने कहा हे ग्रिष्ण मुझे च्छमा करे आपको मानव शरीर में देखकर और सामान्य मनुश्यों की तरव व्यभार करते हुए मैं भूल गया था कि आप वास्तों में कौन है इस कथा का सार ये है कि जिस प्रकार से गौरिया ने अपने आपको और अपने पूरे परिवार को भगवान श्रिक्रिश्न को ही समर्पित कर दिया और फैसला उनी के हाथों में छोड़ दिया और फिर चुप चाप उस घंटी के नीचे पड़ी रही पूरे 18 दिनों तक तो आईए हम भी तब तक इस घंटी के नीचे विश्राम करें जब तक कि ये हमारे लिए उठाई न जाए आज की कथा अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ ही शेयर भी जरूर कीजेगा और अब आप सुनेंगे आज का अध्याए ब्रिंदा के शरीर का तेज श्री पार्वती जी के शरीर में चला गया और आकाश में जैजैकार होने लगी पतिवरत धर्म के प्रभाव से ब्रिंदा ने मुक्ती प्राप्त की तब राजा प्रिथू ने पूछा हे देवर्शी इसके पस्चात युद्ध में क्या हुआ तथा वह द्यत्य कैसे मारा गया क्रिपा करके उस कथा को मुझसे कहो नारत जी ने कहा कि जब गिर्जा वहां से अद्रिश हो गई और गंधर भी माया भी विलीन हो गई तब भगवान विशब्धवज चैतन्य हो गए उन्होंने लौकिकता व्यक्त करते हुए बड़ा क्रोध किया फिर भगवान शंकर जलंधर से युद्ध करने लगे जलंधर शंकर के बाड़ों को काटने लगा परन्तु जब काट न सका तो उसने माया की पारवती बना कर अपने रत से बांध लिया जो विलाप कर रही थी तब अपनी प्रिय पारवती को इस तरह कष्ट में पड़ा देखके शंकर जी लौकिक लीला दिखाते हुए सांसारिक जनों की तरह व्याकूल हो गए और उन्होंने अगनी पुंजी की तरह भयंकर रोद्र रूप धारण किया उनके रोद्र रूप को देखकर कोई भी दैत्य उनके सामने खड़ा होने में समर्थ न हो सका यहां तक की शुम्भ निशुम्भ भी युद्ध में स्थित होने को समर्थ न हो सके जलंधर की सारी माया छड़ भर में नश्ट हो गई युद्ध में चारो और हाहाकार होने लगा शिवजी ने उन भागते निशुंभ शुंभ को शाप देकर बड़ा धिक्कारा और कहा तुम दोनों बड़े दुष्ट हो तुमने मेरा बड़ा अपराद किया है तुम पार्वती को मारते थे और अब युद्ध से भागते हो भागते को मारना पाप है इसलिए अब मैं तुम्हें नहीं मारूँगा परन्तु गौरी तुम्हें अवश्य मारेगी शिवजी के ऐसा कहने पर समुद्र पुत्र जलंथर क्रोध में अगनी के समान प्रज्वलित हो उठा उसने शिवजी पर घोर बार्ण वर्षा करके धर्ती पर अंतकार कर दिया तब उस दैत्य की ऐसी चेश्टा देखकर शंकर जी बड़े ही क्रोधित हुए उन्होंने अपने बनाई हुए सुदर्शन चक्र को चलाकर उसका सिर काट लिया प्रचंड शब्द के साथ उसका सिर धर्ती पर गिरपड़ा और भयंकर हाहकार होने लगा अंजल परवत के समान उसके शरीर के दो खंड हो गए उसके रुधिर से संग्राम भूमी व्याप्त हो गई, सारी धर्ती विवल हो थी शिवजी की आग्या से उसका रक्त और मांस महा सौरो में जाकर रक्त का कुंड हो गया तथा उसके शरीर का तेज निकल कर शंकर जी के शरीर में वैसे ही प्रवेश कर गया जैसे कि ब्रिंदा का तेज गौरी जी के शरीर में प्रवेश हुआ था जलंधर को मरा हुआ देखकर देवता और गंधर्म सब बहुत प्रसंद हो गये ब्रह्मा आदी देवताओं ने नत मस्तक होकर शंकर जी की बड़ी स्तूती की और कहा हे प्रवु आप प्रकृती से परे पारब्रम और परमेश्वर हैं आप निर्गुन, निर्विकार और सब के इश्वर होकर भी नित्य अनेक प्रकार के कर्मों को करते हैं हे शंकर जी हम ब्रह्मा आदी सब देवताओं आपके दाश हैं हे देवेश, हे शिवजी, आप प्रसन्न होकर हमारी रक्षा कीजिए, हे नात, हम आपकी प्रजा हैं तथा हम सदा आपकी शरण में ही रहते हैं। राजा प्रिथु ने नारज जी से कहा, जब इस प्रकार ब्रह्मा आदी सब देवताओं और मुन्यों ने शिवजी की अनेक प्रकार से स्तूती की और उनके चरण कमलों का ध्यान किया, तब उसे सुनकर देवताओं को वर देकर शिवजी वहीं पर अंतरध्यान हो गए। जब सभी देवता स्तूती करके मौन हो गए, तो भगवान शंकर ने प्रसन्न होकर देवताओं से कहा, हे ब्रह्मा आदी देवताओं, जलंधर तो मेरा ही अंस था, मैंने उसे तुम्हारे लिए नहीं मारा, यह तो मेरी सांसारिक लीला थी। फिर भी आप लोग सत्य कहिए आप इससे सुखी हुए या नहीं? तब ब्रह्मा आदी देवताओं के नेत्र हर्श से खुल गए, उन्होंने शिवजी को प्रणाम करके विष्णु जी का सब वितांत कह जुनाया, जो उन्होंने बड़े प्रयत्न से ब्रिंदा को मोहित किया था, तथा वा अगनी में प् प्राचर प्रकृती है जो आपके ही अधीन है, देवताओं से यह सब सुनकर भगवान शंकर जी ने उन्हें अपनी दुस्तर माया समझाई और कहा कि यह सारा जगत उसी के अधीन है, उसी से मोहित भगवान विष्णु भी काम के वर्श हो गये हैं, परंतु महादेवी उम सब देवता मूल प्रकृती को प्रसन्य करने के लिए उनके पास पहुचकर उनकी स्तूती करने लगे, आकाशवानी हुई, हे देवताओं, मैं तीन प्रकार से तीनों गुणों से प्रितक होकर स्थित होती हूँ, सत्गुण से गौरी, रजोगुण से जोती रूप हूँ, तथा आप लोग मेरी आग्या से यदि सादर उन देवियों के पास जाओ, तो वह तुम्हारे मनोर्थों को पूरा करते की। उन्होंने बीजों को व्रिंदा की चिता की भूमी में डाल दिया, जिससे धात्री, मालती एवं तुलसी प्रकट हुई, विश्नु जी ने जो ही उन इस्त्री रूप वाली वनस्पत्यों को देखा, तो वह उट बैठे, मोहित होकर उनसे याचना करने लगे, धात्री और दीती की, तो विश्नु सारा दुख भूल कर देवताओं से नमस्कृत होकर अपने लोग को चले गए, वह पुर्ववत सुखी होकर भगवान शंकर जी का स्मरण करने लगे, तब नारत जी ने कहा, हे राजन, इसी कारण से उध्यापन में तुलसी की जड़ में भगवान विश्नु की पूजा की जाती है, तुलसी का मूल प्रदेश भगवान विश्नु को प्रसन्य करने वाला है, हे राजन, तुलसी का पौधा जिस घर में विद्यमान होता है, वह घर तीर्थ के स्वरूप होता है, और उस घर में यमदूत कभी नहीं आते हैं, यह पौधा से पुन्यफल देने वाले हैं, तुलसी को चूले से काईक, वाचिक, मानसिक आदी संपुर्ण पापनष्ट हो जाते हैं, जो प्राणी तुलसी के दल से भगवान का पूजन करते हैं, वह पुनए गर्भ में नहीं आते, और निसंदेह जीवन मुक्त हो जाते हैं, तुलसी के काश्ट का चंदन लगाते हैं, वह सहज ही मोक्ष को प्राप्त कर लेते हैं, उनके द्वारा किये गए पाप, उनके शरीड को स्पर्ष नहीं कर पाते हैं, हे राजन, जहां तुलसी के वन की छाया हो, वहाँ पर पितरों का श्राध करना चाहिए, वहाँ पर पितरों के निमित दिया हुआ दान हमेशा के लिए अक्षय हो जाता है, आवले के व्रिक्ष की छाया में, जो प्राणी पिंडदान करते हैं, उनके पितर यदि नरक की यातना भी भोग रहे हो, तो भी मुक्त हो जाते हैं, सिर, हाथ, मुह और देह में, जो आवले को धारन करते हैं, उन्हें स्वरण मणी और मोतियों द्वारा पूजन करने का फलक्राप्त होता है, कार्तिक मास में सब तीर्थ, रिशी, देवता और सब यग, जब सुर्य तुला राशी में होता है, आवले के व्रिक्ष में वाज करते हैं, और जो मनुष्य द्वादसी तिथी को, तुलसी द्वादसी दल और कार्तिक मास में आवले का पत्ता तोड़ता है, मनुष्य रौरव नर्क में वास करता है, जो कार्तिक मास में आवले की चाया में बैटकर भोजन करता है, उसके संसर्ग मात्रे से सब दोश नष्ट हो जाते हैं, कार्तिक में जो आवले की जड़ में प्रेम से बोलिए तुलसी माता कीजे जय जय श्री कृष्णा जय श्री राधे और अब आप सुनेंगे श्री तुलसी चालीसा श्री तुलसी महरानी करू विने सिरनाए जो मम हो संकट विकट दीजे मात नशाए नमो नमो तुलसी महरानी महिमा अमितन जाय बखानी दियो विष्ण तुमको सन माना जग में चायो सुयस महाना विष्ण प्रिया जय जयति भवानी तिहूं लोक की हो सुख खानी भगवत पूजा करे जो कोई बिना तुम्हारे सफल न होई जिन घर तव नहीं हो या निवासा उस घर कर ही विष्ण नहीं बासा करे सता जो तव नित सुमिरन तेही के काज हो या सब पूरन कार्तिक मास महात्म तुम्हारा ताको जानत सब संसारा तव पूजन जो करे कुवारी पावे सुंदर वर्श कुमारी करे जो पूजा नित प्रतिनारी सुख संपति से होय सुखारी बृद्धा नारी करे जो पूजन मिले भक्ति होवे पुल कितमन श्रद्धा से पूजे जो कोई भवनिदि से तर जावे सोई कथा भागवत यग्य करावे तुम बिर नहीं सफलता पावे चायो तब प्रताप जग भारी ध्यावत तुमैं सकल चित धारी तुम्ही मात यंत्रन तंत्रन में सकल काज सिद्धी होवे छण में औश धिरूप आप हो माता सब जग में तव यश विक्याता देवरिशीमुनी औरतप धारी करत सदातव जय जय कारी वेद पुरानन तव यश गाया महिमा अगम पार नहीं पाया नमो नमो जय जय सुख कारनी नमो नमो जय दुखनी वारनी नमो नमो सुख संपति देनी नमो नमो अग काटन चेनी नमो नमो भक्तन दुख हरनी नमो नमो दुष्टन मद चेनी नमो नमो भव पार उतारनी, नमो नमो परलोक सुधारनी, नमो नमो निज भक्त उबारनी, नमो नमो जन काज सवारनी, नमो नमो जै कुमत नशावनी, नमो नमो सब सुख उपजावनी जयती जयती जय तुलसी माई ध्याउं तुमको शीष नवाई निजजन जानी मोही अपनाओ बिगडे कारज आप बनाओ करूं बिनै मैं मात तुमारी पूरण आशा करहू हमारी शरण चरण कर जोरी मनाऊं निशदिन तेरे ही गुडगाऊं करहूं मात अब मोपर दाया निर्मल होए सकल ममकाया मांगूं मात यही बर दीजे सकल मनोरत पूरण कीजे जानू नहीं कचुनेम अचारा छमहूं मात अपराद हमारा बारह मास करे जो पूजा तासम जग में और नहीं दूजा प्रथमही गंगा जल मंगवावे फिर सुन्दर शनान करावे चंदन अक्षत पुष्प चढ़ावे धूप दीप नैवेद्य लगावे करे आच मन गंगा जल से ध्यान करे रिदै निर्मल से पाठ करे फिर चाली साकी अस्तुति करे मात तुल साकी यह विधि पूजा करे हमेशा ताके तन नहीं रहे कलेशा करे मास कार्तिक का साधन सोवे नित पवित्र हुई जाही है यह कथा महा सुखदाई पढ़े सुने सो भवतर जाई यह श्री तुलसी चाली सा पाठ करे जो कोई गोविंद सो फल पाव ही जो मन इच्छा होई तुलसी चाली सा संपूड और अब आप सुनेंगे तुलसी महारानी की आर्थी तुलसी महारानी नमो नमो धन्य तुलसी पूरण तप कीनो शालिग राम की बनी पतरानी नमो नमो तुलसी महारानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो जाके पत्र मंजरी को मले श्रीपती कमले चरण लपतानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो तुलसी महारानी नमो नमो धूप दीप ने वेद्य आरती पुष्पन की वरसा बरसानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो तुलसा महारानी नमो नमो चपन भोग छत्ति सोव्यंजन बिन तुलसा हरी एक नमानी नमो नमो तुलसी महारानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो सभी सखी मैया तेरो यशे गावे भक्ति दाने दीजे महारानी नमो नमो तुलसा महारानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो प्रेम से बोलिये तुलसी महारा की जै कार्तिक के ठाकु राईदा मोदर की जै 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 श्री कृष्णा जै श्री राथे झाल